Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसे पौधे के बारे में बात कर रही हूँ जिसके आगे संजीवनी बूटी भी फेल है। धरती का अमृत कहा जाता है, कई बीमारियों को दूर करता है। यदि कहीं मिल जाए तो इसे छोड़िएगा मत। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ कनेर के पौधे के बारे में। कनेर जिसे कि बहुत सी जगह पर कंडेल भी कहा जाता है। आपके यहाँ इसे क्या कहते हैं मुझे कमेंट पर ज़रूर बताइएगा। तो ये जो कनेर का पौधा होता है काफ़ी पूजनीय है दोस्तों, मंदिरों में, आंगन में लगा रहता है, बगीचों में लगा रहता है। लोगों ने तो आजकल इसे घर घर पर भी लगाया गया है और भगवान की पूजा में भी हम इसके फूलों को चढ़ाते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा औषधि गुणों का भंडार है। आयुर्वेद में कनेर के पौधे का, कनेर का बहुत ज़्यादा महत्व है दोस्तों। बहुत सी दवाइयों में, बहुत सी जड़ी बूटियों को, जड़ी बूटियों से जब दवाइयाँ तैयार की जाती हैं तो उसमें कनेर का भी इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। खासकर इसका प्रयोग बाहरी तौर पर किया जाता है, शरीर में बाहरी हिस्से पर लगाने के लिए। इसे खाने में प्रयोग नहीं करते हैं हम लोग क्योंकि काफ़ी जहरीला होता है। तो बाहरी तौर पर जो बीमारियाँ होती हैं जैसे कि चर्म रोग है, दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा, सोराइसिस, ये परेशानी, एड़ियां फट गई हैं उसकी परेशानी मिनटों में दूर होती है दोस्तों यदि इसके पत्तियों का रस, इसके फूलों को पीस कर उसका रस लगाना है। कैसे लगाना है अभी आगे वीडियो में शेयर करूंगी, सारे आपको मेथड बताऊंगी कि किस तरह से आपको इनका इस्तेमाल करना है। आप देख रहे हैं दोस्तों, जैसे जैसे मैं पत्तियों को तोड़ती जा रही हूँ ना, फूलों को तोड़ा, पत्तियों को तोड़ा, इसे जैसे ही हम लोग तोड़ते हैं ना, थोड़ा सा इसमें दूध सा निकलता है दोस्तों, सफ़ेद सफ़ेद सा लिक्विड सा निकलता है। ये देखिए, आपको अभी एक तोड़ कर दिखाया, ये देखिए जैसे ही मैंने तोड़ा वाइट कलर का ये जो दूध निकला है, अगर आपकी पैरों की एड़ियाँ बहुत ज़्यादा फट गई, बहुत ज़्यादा दरारें आ गई हैं, तो इस दूध को दो से तीन दिन आप सिर्फ अपने पैरों के तलवे पर लगा लें जहाँ पर एड़ी फटी है आपकी। दो से तीन दिन में फटी एड़ी ठीक हो जाएगी। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। साथ ही साथ इसकी जो पत्तियाँ हैं ना दोस्तों, दांत, खाज, खुजली में इसकी पत्तियों को पीस कर थोड़ा सा नारियल तेल मिलाकर अगर आप लगाते हैं तो दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा की परेशानी बिल्कुल ही दूर, चर्म रोग को दूर करता है दोस्तों। ऐसा कहा जाता है कि जो सफ़ेद दाग होता है ना, सफ़ेद दाग को भी इसकी पत्तियों का रस लगाने से सफ़ेद दाग भी ठीक होता है। इसके फूलों को पीस कर इसका पेस्ट यदि आप चेहरे पर लगाएंगे तो चेहरे के दाग, धब्बे, पिंपल्स के जो निशान हैं वह बिल्कुल ही दूर हो जाते हैं और चेहरा हमारा साफ हो जाता है। तो ये जो कनेर का पौधा है दोस्तों, आप देख रहे हैं, आप शायद आपके घर के आसपास लगा होगा और ज़्यादातर मंदिरों में, बगीचों में ये आपको आसानी से दिख जाएगा। तो ये जो पौधा है साल भर हरा भरा रहता है। चार प्रजातियां होती हैं इसकी दोस्तों। हो सकता है आपके यहाँ पीला कनेर ना लगा हो, गुलाबी लगा हो, लाल लगा हो या सफ़ेद लगा हो। चार अलग अलग कलर, कलर में आता है। चार प्रजातियां होती हैं कनेर की। और इसकी जो पत्तियां होती हैं ना दोस्तों, बिल्कुल नुकीली सी होती हैं, चार से पाँच इंच लंबी होती हैं, नुकीली पत्तियाँ होती हैं। और इस पेड़ की, इस पौधे की जो हाइट होती है आठ से दस फुट के करीब इसकी ऊंचाई होती है। तो कनेर का ये जो पौधा है, फूल है, पत्तियाँ हैं, औषधियों का भंडार है दोस्तों, इतने सारे चीज़ों में काम आता है। इसकी पत्तियों के रस को यदि आप बालों पर लगाएँगे तो बालों का झड़ना रुकता है। बाल जो आपके उम्र से पहले सफ़ेद हो रहे हैं, बालों का सफ़ेद होना बंद होता है। अभी मैं कनेर की पत्तियों का तेल बनाना भी बताऊँगी दोस्तों कि किस तरह से आपको इसके तेल को प्रिपेयर करना है और अपने बालों पर लगाना है। तो इसकी बहुत ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी है। खाने में हमें इस्तेमाल नहीं करना है, बाहरी तौर पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं। बालों के लिए करें तो बालों का झड़ना बंद होगा। पत्तियों को पीस कर नारियल तेल में मिलाकर आप अपने बालों पर लगाएँ, या फिर अभी तेल बनाना बताऊँगी तो कनेर की पत्तियों का तेल लगाएँ, रात भर रखें, सुबह धो लें आप। आप देखेंगे बालों का झड़ना, हेयर फॉल बिल्कुल ही रुक जाएगा। चेहरे पर लगाएँगे ना तो मुहासे के निशान है वो बिल्कुल ही दूर हो जाएँगे। वैसे भी हमारा भारत देश वनस्पतियों का देश है दोस्तों, तरह तरह की यहाँ पर वनस्पतियाँ, पेड़ पौधे, जड़ी बूटियाँ हैं। कनेर भी एक ऐसी ही वनस्पति है जो हमें साल भर फूल देता है और पीली कनेर का ज़्यादा महत्व है। तो 10 से 12 फीट के करीब भी इसके ऊंचाई होती है। जब आपको बहुत ज़्यादा सिर दर्द होता है ना दोस्तों, तो कनेर की पत्तियों को तेल में उबाल कर छान कर रख लें। उस तेल को अगर सिर दर्द पर लगाएँगे ना तो सिर दर्द भी ठीक होता है। ये पत्तियों का रस तैयार हो गया है दोस्तों। इस रस को दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा, जो भी स्किन डिसीज है, जो भी चर्म रोग है, आप उस पर लगाएँ, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। साथ ही साथ जोड़ों के दर्द के लिए भी यदि आप इसका तेल लगाते हैं, कनेर की पत्तियों को सरसों के तेल में उबाल कर उस तेल से या अरंडी के तेल में मिला लें, सरसों का तेल, अरंडी का तेल ले लें और पत्तियों को अच्छा उबाल लें, पका लें और उस तेल से मालिश करेंगे तो घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। अब आप बोलेंगे हमें रोज़ तो हरी पत्तियाँ नहीं मिलती हैं, अब हम कैसे करें? आप चाहें तो कनेर की कुछ पत्तियों को धोकर, सुखाकर, पीस कर उसका पाउडर बना लें और उस पाउडर को नारियल तेल में मिलाकर यदि आप अपने कोई घाव में लगाएँगे तो आपका जो पुराना से पुराना घाव है, जो कि नहीं भरता है, बार बार पूरे समय रिश्ता रहता है, वो घाव भी भर जाएगा। गांव में लोग क्या करते हैं दोस्तों, जब सांप बिच्छू काट लेता है ना बारिश में या कोई भी मौसम में, तो डॉक्टर के यहाँ जाने में तो थोड़ा टाइम लग जाता, तब तक वे यही उपचार करते हैं। कनेर की पत्तियों का तेल जो भी मैं आपको बनाना बताऊंगी उस तेल को लगा लेते हैं तो जहर का असर थोड़ा कम होता है, पर डॉक्टरी परामर्श तो बहुत ज़रूरी है, ज़रूर जाएं। तो ये भी उपचार गांव के लोग तुरंत वाले में ये भी करते हैं। इसके अलावा इसके फूलों को पीस कर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा फूलों में थोड़ी सी हल्दी मिला लें, चेहरे पर लगाएंगे ना, एक एक निशान चेहरे के बिल्कुल ही गायब हो जाएंगे, इतना ज़्यादा फायदेमंद है। तो हमें इसे शरीर के बाहरी हिस्सों पर ही प्रयोग करना है। सफ़ेद दाग भी ठीक होता है दोस्तों, इससे इतना ज़्यादा ये फायदेमंद है। तो बाहरी तौर पर इसका प्रयोग आप लोग जरूर करें। फोड़े फुंसी को बिल्कुल ही सुखा देता है, फटी एड़ियों को ठीक करता है दोस्तों, और चेहरे पर बहुत अच्छी चमक आती है। इसके पत्तों को पीस कर इसकी चटनी बना लें, आप चाहें तो कड़वे नीम की पत्तियां भी कुछ मिला लें और उस लेप को लगाएंगे ना, दांत खाज पुराने से पुराना खुजली भी ठीक होगी। तो फूलों को पीस कर दिखाया है दोस्तों मैंने। इस फूलों के पेस्ट में चाहे तो चुटकी भर हल्दी मिलाएं और चेहरे पर लगा कर देखें। घुटनों के दर्द के लिए दोस्तों इसके फल, फूल, छाल को सरसों तेल में, फल को भी, फूल को भी और इसके फल भी होते हैं दोस्तों, मुझे अभी फल नहीं मिले हैं इसके, पीला फल सा होता है जिसमें से बीजे निकलते हैं दोस्तों, तो आप चाहें तो उसके द्वारा भी ये काम कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और दवा के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों, इसीलिए तो इसे अमृत के जैसा कहा जाता है, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आपको सिर्फ शरीर के बाहरी हिस्से पर इसे अप्लाई करना है। पुराने से पुराना एक्जिमा होगा, सोराइसिस, त्वचा रोग होगा, जो भी खुजली होती है, फुंसी, खसरा जैसी बीमारी भी ठीक करता है कनेर की पत्तियों का रस और कनेर। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है दोस्तों। तो आप इसे इस मेडिसिनल प्लांट के बारे में जानकारी जो दे रही हूँ, शायद अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों कि आज मैंने कनेर के बारे में जो इन्फॉर्मेशन दी आपको कैसी लगी, आपके यहाँ इसे किस नाम से पुकारा जाता है और शायद आपके यहाँ ये पौधा लगा भी हो। कई बीमारियों को दूर करता है, बहुत ही अच्छी जड़ी बूटी है दोस्तों, तभी तो आयुर्वेद में इतना महत्व है। सांप बिच्छू जैसे इसमें भी इसका इलाज करते हैं गांव के लोग दोस्तों। इसकी कली भी बहुत पावरफुल होती है दोस्तों, कली को भी कूट कर यदि आप लगाते हैं तो आप देखेंगे जोड़ों के दर्द से राहत मिलेगी। तो इसका तेल कैसे बनाना है? तेल बनाने के लिए यहाँ पर आप सरसों का तेल, अरंडी का तेल या नारियल का तेल ले लें। वैसे अरंडी का लें तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो सरसों का लें। मैंने यहाँ सरसों का तेल लिया है। कनेर की कुछ पत्तियों को हाथों से तोड़ लिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी होती हैं, इसकी पत्तियाँ पाँच से छः इंच लंबी होती हैं, तो दो टुकड़ों में तोड़ लिया है। बढ़िया अच्छा इसे पका लेना है। ये देखिए कैसे पक रही है ये, ताकि इसके सारी प्रॉपर्टीज तेल में आ जाए। उसके बाद आपको क्या करना, ठंडा करके तेल को छान लें। आप घुटनों में लगाएं दोस्तों, आप चाहें तो इन पत्तियों के साथ इसके फूल डाल सकते हैं, इसकी कलियों को डाल सकते हैं और तेल में पका लें। इससे मालिश करें आप। यदि पैरों में चोट लगी है, मोच लगी है तो मोच से आराम मिलेगा, घुटनों के जोड़ों के दर्द से आराम मिलेगा। तो देखा ना दोस्तों कितने हैरान करने वाले फ़ायदे हैं इस कनेर के पौधे के, और साथ ही साथ आयुर्वेदिक गुणों का भंडार है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगने पर लाइक करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों, और जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वे Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।